हमारे देश में बाल श्रम के खिलाफ सक्त कानून के बावजूद भी मासुम बच्चों से दुकानों, होटलों और अन्निकई जगों पर काम कराया जाता है। इसी को धियान में रखते हुए श्रम विभाग ने एंटि-हूमन ट्रैफिकिंग टीम के साथ मिलकर बाल श्रम के खिलाफ जागरुकता अभियान चलाया। जिसके तहट लोगों को बताया गया कि 14 वर्षे कम उम्र के बच्चों से काम कराना अपराद है। और इस अपराद करने वाले को क्या सजा मिलेगी। बाल श्रम के खिलाफ अभियान सितार गंज में चलाया गया। अभियान के तहट दुकानदारों, धाबा, रेस्टूरेंट, होटल, मॉल के मालिक वा संचालों को को जागरुक किया गया कि बाल श्रम एक जगन्य अपराद है जिसके तहट जुर्मान वा सजा दोनों का प्राभिधान है। अभियान के दौरान ही पाच बच्चों को बाल श्रम करते हुए पाया गया, जिसके बाद उनके माली को बरकारवाई की गई। साथ ही उनके परीजनों को बुला का समझाया गया कि इन बच्चों को पढ़ाने की जरूरत है ना कि काम कराने की। अगर दौरा इस पर दौरान ही पाच बच्चों को बाल श्रम करते हैं। इनको हमने रेस्क्व किया है और उनके जर्थ परीजनों को बिला करके उनका काउंसिलिंग करा करके, लिगायत दी गई है कि इस तरह के आप बच्चों से काम ने कर आए और अगर दुबारा इस तरहों से यह मिलते हैं कभी इनकी प्राम आशका है। वो खबरें जो आपके काम की हैं। वो खबरें जो आपके लिए जरूरी हैं। हर आम और खास से चुड़े मसले। हर मसले का सठीक विश्लेशा। हम करते हैं सत्यका अनवेशा।